नमस्कार प्यारे साथियों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel glance academy पे। आज के इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे Social Studies से रिलेटेड 60 एमसीक्यूज़ को, जो कि REET 2021 और लेवल सेकंड अर्थात Class 6 to 8 को ध्यान में रख के बनाया गया है और ये सी टेट और एस टेट को भी ध्यान में रख के बनाया गया है, जैसे UP TET, Bihar TET, Haryana TET, MP TET में भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो को स्किप मत करिएगा। और Class 1 टू 5 के भी हमने प्रैक्टिस सेट अपने चैनल पर डाल दिए हैं। आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा और प्लेलिस्ट में जाके आप वहां से अपनी तैयारी कर सकते हैं टेस्ट पेपर को करके। चलिए हम शुरू करते हैं अपने पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है आपके सामने, राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग बिल 2014 को अपनाने वाला भारत का प्रथम राज्य कौन था? झारखंड, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश। तो सही जवाब हो जाएगा सी ऑप्शन, राजस्थान, जो कि राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग का जो बिल आया था 2014 में, इसको सबसे पहले राजस्थान राज्य ने अपनाया था। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। स्थान, लोग, वस्तुएं, प्रकृति जो किसी भी जीव को घेरे रहती है क्या कहलाती है? जो किसी भी जीव को घेरे रहती है क्या कहलाती है? तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा, उसी को हम पर्यावरण कहते हैं, अर्थात जो हमारे चारों तरफ से, उसे हम पर्यावरण कहते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। जब किसी व्यक्ति या समूह को किसी प्रतिरूप या इमेज के साथ जोड़ दिया जाता है तो उसे क्या कहा जाता है? उसे हम बी ऑप्शन सही मानेंगे, रूढ़िबद्धता कहा जाता है, रूढ़िबद्ध कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 34। यहाँ पे ये कट गया, नाना फडणवीस होगा। कित्तूर के ब्रिटिश विरोधी आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा सी ऑप्शन, रानी चेन्नम्मा ने किया था, रानी चेन्नम्मा ने किया था और रानी लक्ष्मीबाई ने झांसी से किया था। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल वास्तुशिल्प, मुगल वास्तुशिल्प मिश्रण किसका है? यानी मुगल कला की जो वास्तुशिल्प कला थी वो किससे मिश्रित है? तो अरब व भारतीय शैलियों का, फारसी व भारतीय शैलियों का, तुर्की व अफगान शैलियों का, या तुर्की व फारसी शैलियों का। तो इसका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, अरब शैली और भारतीय शैलियों का ये आपस में मिश्रित रूप है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। संसाधन जो किसी क्षेत्र में पाए जाते हैं परंतु जिनका अभी उपयोग नहीं किया गया है उन्हें क्या कहा जाता है? संभावित संसाधन, वास्तविक संसाधन, बेकार संसाधन, मूल्यवान संसाधन। तो 36 का हो जाएगा ए ऑप्शन सही।
तो इसका सही जवाब हो जाएगा ए ऑप्शन, संभावित संसाधन, यानी अभी हम उसको संसाधन के रूप में सदुपयोग कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 37 है, राजस्थान में खजूर अनुसंधान केंद्र कहाँ पर है? बीकानेर, जैसलमेर, जालौर, जयपुर। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ए ऑप्शन, बीकानेर में खजूर अनुसंधान केंद्र है। क्वेश्चन नंबर 38, जब कोई शिलाखंड दबाव व कठोरता के कारण परतदार शैल में बदल जाते हैं तो उन्हें क्या कहा जाता है? आग्नेय शैल, कायांतरित शैल, अवसादी शैल, प्रारंभिक शैल। तो 38 का हो जाएगा सी ऑप्शन, अवसादी शैल, क्योंकि यहाँ पे कह रहा है परतदार शैल में बदल जाता है और अवसादी शैल को हम सेडिमेंटेड या परतदार शैल भी कहते हैं। एक लेयर के साथ जो है कि उसका निर्माण होता चला जाता है। क्वेश्चन नंबर 39 देखते हैं, राजस्थान के पश्चिम से पूर्व की ओर स्थित किन नगरों का युग्म सही है? अर्थात पश्चिम से आप जब पूर्व की ओर बढ़ते हैं तो कौन-कौन से सीक्वेंस बैठेगी आपकी? तो 39 का हो जाएगा बी ऑप्शन, जैसलमेर, जोधपुर, जयपुर, भरतपुर। ये जो है कि आपका जैसलमेर पाकिस्तान बॉर्डर से संबंधित रहेगा एक तरीके से। तो पाकिस्तान बॉर्डर से लेकर भारत के मध्य क्षेत्र तक जब प्रवेश करेंगे तो पहले जैसलमेर, फिर जोधपुर, फिर जयपुर, फिर भारतपुर, भरतपुर। अगले प्रश्न को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 40, शास्त्रीय नृत्यों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? यह लोक नृत्यों से सदा श्रेष्ठ होते हैं। शास्त्रीय नृत्यों के 8 मान्य रूप हैं। कथकली कथक शैली का शास्त्रीय रूप है। कथक शैली को शास्त्रीय नृत्य के रूप में मान्यता केवल स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात मिली है। तो कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे सही हो जाएगा? तो इसका सही जवाब हो जाएगा बी ऑप्शन, शास्त्रीय नृत्यों के 8 मान्य रूप होते हैं। कितने? 8 प्रकार के शास्त्रीय नृत्य होते हैं। और अगर हम आपसे बात करें शास्त्रीय भाषा या लैंग्वेज, तो वो भी साहित्यिक भाषा या शास्त्रीय भाषा को भी हम 6 भाषाओं के रूप में जानते हैं। क्वेश्चन नंबर 41, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में दांडी यात्रा को किसकी शुरुआत माना जाता है? भारत छोड़ो आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन या होम रूल आंदोलन। तो इसका सही जवाब हो जाएगा बी ऑप्शन सही हो जाएगा, सविनय अवज्ञा आंदोलन। अब इस प्रश्न पे एक प्रश्न अक्सर पूछा जाता है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कब की गई थी? तो ऑप्शन में आपको 12 मार्च भी मिलेगा और 6 अप्रैल भी मिलेगा। ध्यान दीजिएगा 6 अप्रैल भी। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि 12 मार्च लगा के चले आते हैं। ध्यान दीजिएगा 12 मार्च को यात्रा शुरू हुई थी, लेकिन जैसे ही 6 अप्रैल को जो है कि समुद्र के किनारे पहुंच के महात्मा गांधी जी के साथ लगभग 70 से 72 सहयोगियों ने जब नमक कानून बनाना शुरू किया, यानी कि नमक बनाना शुरू किया, तो उसी समय से ये माना गया कि सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ हो गया है। तो 12 मार्च को एक रैली शुरू हुई थी, दांडी यात्रा शुरू हुई थी, लेकिन कानून जो बना था या नमक का जो बना के विरोध किया गया था वो 6 अप्रैल था, इसलिए सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत 6 अप्रैल से मानी जाएगी।
क्वेश्चन नंबर 42, निम्नलिखित में से कौन सा अपरदन स्थल रूप है? अपरदन का स्थल रूप है लोएस, डेल्टा, हिमोढ़, छत्रक शिला। तो इसका सही जवाब हो जाएगा डी ऑप्शन, छत्रक शिला जो है कि इसका क्या होगा? अपरदन का स्थल रूप होगा। डेल्टा सामान्यतः स्थल नहीं बल्कि नदियों के पास मिलता है, यानी समुद्र के मुहाने पर मिलता है, इसलिए इसको जो है कि हम स्थल का अपरदन रूप नहीं कह सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 43 है, निम्नलिखित में से कौन परंपरागत ऊर्जा के स्रोत हैं? परंपरागत ऊर्जा के स्रोत का मतलब होता है जो लाखों करोड़ों वर्ष पश्चात जो है कि निर्मित हुई है और जो एक निश्चित समय के बाद समाप्त हो जाएगी अगर उसका दुरुपयोग किया जाएगा, और दोबारा उसको रिनोवेट करने के लिए या उसको दोबारा बनाने के लिए एक लंबे समय का जो है कि इंतजार करना होगा जिसमें लाखों करोड़ों वर्ष लग सकते हैं। तो परंपरागत ऊर्जा के स्रोत कौन हो जाएंगे? जीवाश्म ईंधन हो जाएंगे, जैसे डीजल, पेट्रोल, ये सारे के सारे। क्वेश्चन नंबर 44 है, भारत में राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? भारत के राष्ट्रपति, संसद, प्रधानमंत्री, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। तो ए ऑप्शन सही हो जाएगा, भारत के राष्ट्रपति राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति करते हैं। क्वेश्चन नंबर 45 है, विश्व शांति का विचार किस मुगल शासक ने आगे बढ़ाया था? अकबर, शाहजहां, हुमायूं, जहांगीर। तो 45 का हो जाएगा ए, अकबर ने बढ़ाया था। और इससे संबंधित सीटेट 2021 में भी प्रश्न पूछा गया है, उसको किस नाम से जाना गया है? सुलह ए कुल की नीति। सुलह ए कुल की नीति को ही कहा जाता है शांति की नीति एक तरीके से। तो इसी के बारे में ये प्रश्न पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 46 है, खालसा की स्थापना करने वाले निम्नलिखित में से कौन है? अगला प्रश्न है, खालसा की स्थापना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई थी? गुरु नानक देव, गुरु अंगद देव, गुरु गोविंद सिंह और गुरु तेग बहादुर। तो 46 का सही जवाब हो जाएगा सी ऑप्शन, गुरु गोविंद सिंह के द्वारा जो है कि स्थापना की गई थी। और गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? तो पटना में हुआ था, जो बिहार राज्य की राजधानी है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 47 कह रहा है, निम्नलिखित में से वायुमंडल की कौन सी परत वायुयान उड़ान के लिए आदर्श होती है? क्षोभ मंडल, आयन मंडल, समताप मंडल, बाह्य मंडल। तो इसका सही जवाब हो जाएगा सी ऑप्शन, समताप मंडल, क्योंकि यहाँ पर जो भी प्राकृतिक घटनाएं होती हैं, हवा का चलना, तेज़ तूफान आना, आंधी वगैरह, ये सारी घटनाएं यहाँ पर नहीं होती हैं, बल्कि क्षोभ मंडल में होती है। इसीलिए क्षोभ मंडल में वायुयान का उड़ पाना असंभव जैसा हो जाता है, इसीलिए समताप मंडल में उड़ाना बहुत आसान रहता है। और समताप मंडल में ही आपको ओजोन गैस भी मिलती है, यानी ओजोन की परत मिलती है।
अगले प्रश्न को देखते हैं 48, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 का संबंध किससे है? धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार से, समानता के अधिकार से, जीवन के अधिकार से, संवैधानिक उपचारों के अधिकार से। तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा, जीवन के अधिकार से। और अगर हम बात करें आर्टिकल 21 ए की अगर हम बात करेंगे तो ये शिक्षा के अधिकार से संबंधित है, जिसके लिए राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009 में जो है कि पारित किया गया था और जिसको 2010 में इम्प्लीमेंट किया गया यानी लागू किया गया था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 49, भारत की सर्वोच्च कानून निर्माण संस्था क्या है? यानी कानून निर्माण करने का कार्य विधायिका के द्वारा होता है, जो कि संसद होती है। तो ए ऑप्शन सही हो जाएगा, संसद। प्रश्न नंबर 50 को देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन से वनों की पत्तियों के गिरने का निश्चित समय नहीं होता है, इसलिए वे कभी अनावृत नहीं दिखते। यानी कि कभी भी उनकी पत्तियां गिरती हैं तो दूसरे पेड़ों की पत्तियां बनी रहती हैं, जब दूसरे की गिरती है तो तीसरे पेड़ों की बनी रहती है, यानी सदैव ये हरे भरे लगते हैं, कभी ये सूखे नहीं दिखते हैं। तो ऐसे कौन से जो है कि वन कहलाएंगे? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका पहला ऑप्शन, यानी उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन हो जाएंगे। नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं 51, कृषि की एक पद्धति जिसमें व्यापक स्तर पर आधुनिक आगतों का उपयोग अधिक उत्पादकता प्राप्त करने के लिए किया जाता है, तो क्या कहलाती है वो पद्धति? इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ए ऑप्शन, वाणिज्यिक खेती, जिससे हमें क्या मिलेगा? आधुनिक आगतों का उपयोग करके अधिक से अधिक प्रोडक्टिविटी और अधिक से अधिक इनकम भी जनरेट होती है। क्वेश्चन नंबर 52 है, जब बहुत सी औद्योगिक इकाइयाँ एक दूसरे के नज़दीक स्थित होती हैं और अपनी नज़दीकी का लाभ उठाती हैं तो यह क्या कहलाता है? औद्योगिक तंत्र, औद्योगिक क्षेत्र, बाजार अर्थव्यवस्था, असेंबली लाइन, समनुक्रम उत्पादन। तो 52 का हो जाएगा बी, इंडस्ट्रियल एरिया उसको कहा जाता है औद्योगिक क्षेत्र, जहां पे कई प्रकार की इंडस्ट्री एक दूसरे के आसपास बनी होती हैं। क्वेश्चन नंबर 53 है, एक निश्चित क्षेत्र जहां रहने वाले सभी मतदाता अपना प्रतिनिधि चुनते हैं क्या कहलाता है? सीमा, निर्वाचन क्षेत्र, राज्य या क्षेत्र। तो जब मतदाता की बात हो रही है और प्रतिनिधि के चुनने की बात हो रही है तो इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, निर्वाचन क्षेत्र कहलाता है वो। क्वेश्चन नंबर 54, गोपाल योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? गाय के नस्लों की सुधार से संबंधित योजना, राज्य में दूध के उत्पादन में वृद्धि करना, राज्य में पशुओं की संख्या बढ़ाना या कृत्रिम गर्भाधान द्वारा पशु नस्ल का संवर्धन करना। तो डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, कृत्रिम गर्भाधान द्वारा पशु नस्ल का संवर्धन करना। और ये आपके डीपीएसपी से संबंधित है, जो गांधीवादी सिद्धांत से संबंधित है।
क्वेश्चन नंबर 55, विश्व की 74% से अधिक जनसंख्या निवास करती है कहाँ पर? एशिया व अफ्रीका में, एशिया व दक्षिण अमेरिका में, ए, उत्तरी अमेरिका व एशिया में, एशिया व यूरोप में। तो 55 का हो जाएगा ए, एशिया में लगभग 47 और अफ्रीका में लगभग 54 कंट्रीज़ हैं और यहीं पर सबसे अधिक जनसंख्या निवास करती है। जैसे एशिया में दो महादेश हैं जो कि एक चीन है और दूसरा हमारा प्यारा भारत, जहां पे सबसे अधिक आबादी पाई जाती है। और उसके बाद अफ्रीका में भी बहुत अधिक आबादी है, इसीलिए 74% पूरी दुनिया की आबादी एशिया और अफ्रीका महाद्वीप में पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर 56 है, ऊपर माल क्या है ये? उदयपुर का भोरात पठार, आबू क्षेत्र का पठारी भाग, चित्तौड़गढ़ व भीलवाड़ा का पठारी भूमि या नागौर की उच्च भूमि। तो 56 का सही ऑप्शन हो जाएगा सी, ये चित्तौड़गढ़ व भीलवाड़ा की पठारी भूमि होती है जिसको हम ऊपर माल कहा जाता है। 57, किस भारतीय साहित्यिक धरोहर का अर्थ है गुरु के पास जाकर या समीप बैठकर जो है कि अध्ययन करना या शिक्षा ग्रहण करना? तो उपनिषद इसका सही ऑप्शन हो जाएगा। उपनिषद को ही कहा जाता है गुरु के समीप बैठकर शिक्षा ग्रहण करना। क्वेश्चन नंबर 58 देखते हैं हम, किस काल में कर प्रथा का विशिष्ट महत्व था? कर प्रथा यानी टैक्सेशन प्रोसेस का। हड़प्पा सभ्यता, वैदिक काल, महाजनपद या गुप्त। तो 58 का हो जाएगा डी ऑप्शन, गुप्ता पीरियड के समय कर व्यवस्था का जो है कि या कर प्रथा का विशिष्ट महत्व था। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 59, भारत में मुंडा जनजाति किस क्षेत्र में निवास करती है? छोटा नागपुर, बस्तर, दुर्ग या कुल्लू। तो 59 का हो जाएगा ए, छोटा नागपुर झारखंड में, जो कि छोटा नागपुर की जो पहाड़ियां हैं यहाँ पर मुंडा जनजाति का निवास होता है। और मुंडा विद्रोह के नाम से अगर आप जानेंगे तो 1899 में शुरू किया गया था मुंडा विद्रोह, जो कि बिरसा मुंडा जी के द्वारा शुरू किया गया था। अगले प्रश्न को देखते हैं, राजस्थान में चंबल पर निर्मित चूलिया जलप्रपात किस जिले में स्थित है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा बी ऑप्शन, चित्तौड़गढ़ में चूलिया जलप्रपात है जो कि चंबल पर निर्मित है। और आप हमें बताएंगे कि नर्मदा नदी पर कौन सा सबसे प्रसिद्ध जलप्रपात है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। क्वेश्चन नंबर है 61, अटलांटिक महासागर के विषय में निम्नलिखित तथ्यों पर पढ़ें और सत्य कथन की पहचान कीजिए। यह अंग्रेजी के एस अक्षर के आकार का है, इसकी तटरेखा सरल रेखी व निर्बाध है, व्यापारिक दृष्टि से यह सबसे व्यस्त महासागर है। तो इसका पहला और तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, यानी ये एस आकार का भी है और ये सबसे व्यस्त महासागर है क्योंकि अमेरिका और यूरोप को ये आपस में जोड़ता है व्यापारिक स्तर पे। लेकिन इसकी जो तटरेखा होती है वो सरल रेखी नहीं होती, बहुत ही कटी फटी तटरेखा होती है।
क्वेश्चन नंबर 62 देखते हैं, सूफी संतों के मकबरे को क्या कहा जाता था? ईदगाह, खानकाह, इबादतगाह या दरगाह? तो 62 का हो जाएगा डी, इबादत वो दरगाह इसको कहा जाता है। सूफी संत जो थे उनके मकबरे को दरगाह कहा जाता है और जहाँ पे सामान्यतः धार्मिक कृत्य वगैरह भी किए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 63 है, निम्नलिखित में से कौन सा पुरापाषाण स्थल है? इनाम गांव, हल्लर, भीमबेटका, बुर्जहोम। तो 63 का होगा सी, जो कि भीमबेटका। और कहाँ पर है ये? मध्य प्रदेश में है। और ये किस लिए फेमस है इतिहास में? यहाँ पर सबसे पहले चित्रकला के जो है कि प्रमाण हमें प्राप्त होते थे। क्वेश्चन नंबर 64 है, राजस्थान में पहली बार राइट टू रिकॉल का प्रयोग कहाँ किया गया? रावत भाटा कोटा, मांगरौल बारा, सुमेरपुर पाली, निवारू जयपुर। तो 64 का हो जाएगा आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा, मांगरोल बारह में राइट टू रिकॉल का प्रयोग किया गया। राइट टू रिकॉल का जो मतलब होता है, यानी अगर आपके प्रतिनिधि जिसको आपने चुना है, चाहे वो सांसद हो या विधायक हो या पार्षद हो या महानगर नगर में जो है कि महापौर हो, जो भी आपके चुना चुने हुए जो नेता होते हैं वो अगर अपने कर्तव्यों का पालन नहीं कर रहे होते हैं तो आप उनको राइट टू रिकॉल के माध्यम से उनके पद से वापस बुला सकते हैं कि आप वापस आ जाइए और हम नया चुनाव करके एक नए प्रतिनिधि को चुनेंगे। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। मानचित्र को समझने की सर्वव्यापी भाषा को समझा जा सकता है रूढ़ी चिन्हों द्वारा, रेखा चित्रों द्वारा, वर्णमाला अक्षरों द्वारा, विषय संबंधित मानचित्रों द्वारा। तो 65 का हो जाएगा आपका सही जवाब डी, विषय संबंधी जो मानचित्र होंगे उसी से हम सर्वव्यापी भाषा को समझ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 66 है, कौन सा विविधता को बढ़ावा देता है? अपनी मातृभाषा में बोलना, अपने त्योहारों को मानना मनाना, अपने गांव जाना या रेलगाड़ी में यात्रा करना। तो देखिए 66 की अगर हम बात करेंगे तो ए हो जाएगा जो अपनी मातृभाषा में बोलना। और इसकी अगर हम बात करेंगे तो आर्टिकल 351 के प्रोविजन ए के अंतर्गत कहा भी गया है और एनसीएफ 2005 में भी यह कहा गया है कि त्रिभाषा फार्मूला होना चाहिए, यानी प्राथमिक स्तर पे बच्चे को अपनी मातृभाषा में ही शिक्षा ग्रहण करने का अधिकार भी है। इससे क्या होता है कि विभिन्न प्रकार के लोग जब अपनी अपनी मातृभाषा में शिक्षा ग्रहण करते हैं तो विविधता का एक परिचय होता है कि भाई सभी लोग एक ही जगह पे अपनी अपनी मातृभाषा का प्रयोग कर रहे हैं, अर्थात विविधता का प्रदर्शन कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर है 67, भूमि की एक सक्रिय पट्टी जो दो बड़े भूखंडों को जोड़ती है उसे जाना जाता है भूसंधि, खाड़ी, द्वीप या जल संधि। तो जब आपके सक्रिय पट्टी के माध्यम से दो बड़े भूखंडों को जोड़ा जा रहा है तो 67 का हो जाएगा ए, भूसंधि।
क्वेश्चन नंबर 68 है, सन 2012 निम्नलिखित में से किस प्रकार से भी लिखा जा सकता है? बीसी, ईसी, एडी या एपी। तो देखिए 68 का हो जाएगा सी, एडी 2012 यानी ईस्वी से आगे चल रहा है, अर्थात एडी का मतलब होता है एनो डोमिनी। अगले प्रश्न को चलते हैं 69। 69 प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित में से किसने नालंदा विश्वविद्यालय का भ्रमण किया और वहां पर अध्ययन भी किया था? वेनसांग, फाहियान, मेगास्थनीज या इनमें से कोई नहीं। तो 69 का हो जाएगा ए ऑप्शन, वेनसांग ने अध्ययन किया था नालंदा विश्वविद्यालय का। 70 प्रश्न देखते हैं, राजस्थान का प्रथम पर्यटन पुलिस थाना, प्रथम पर्यटन पुलिस थाना कहाँ स्थापित किया गया? जयपुर में, उदयपुर में, अजमेर में, जोधपुर में। तो 70 का बी हो जाएगा, जयपुर में सबसे पहला पुलिस थाना स्थापित किया गया जो पर्यटन के स्तर को, पर्यटन की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। 71 प्रश्न, हर्षवर्धन के समय सूचनाएं किसकी पुस्तकों में निहित हैं? हर्षवर्धन के समय की जो सूचनाएं हैं वो किस पुस्तक से हमें मिलेंगी? हरिसेन, कल्हण, कालिदास या बाणभट्ट। तो 71 का हो जाएगा डी, बाणभट्ट, जो कि हर्षवर्धन का दरबारी कवि था और इसने हर्षवर्धन की जीवनी एक तरीके से लिखी है हर्षचरित, उसी में संबंधित इसने सभी जो है की जानकारी प्रस्तुत की है। क्वेश्चन नंबर 72 देखते हैं, पहले और दूसरे पृथक शिलालेखों में से अशोक ने निम्नलिखित में से कहाँ के महामात्रों को संबोधित किया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा बी, तोसली और समाप के महामात्रों को। क्वेश्चन नंबर 73 की हम बात करते हैं, राजपूत घराने की एकमात्र रियासत जिसने शिक्षा को पूर्णतः असंवैधानिक घोषित कर दिया था, शिक्षा को असंवैधानिक घोषित किया था, ए ऑप्शन सही हो जाएगा, डूंगरपुर की रियासत ने। क्वेश्चन नंबर 74, मेहरौली का लौह स्तंभ अवस्थित है जबलपुर में, अमृतसर में, दिल्ली में, उदयपुर में। तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा, दिल्ली में, जो कि मौर्य काल की जो है कि लौह तकनीक का एक प्रमाण देता है कि जो खुले आसमान में होने के बावजूद भी बारिश, पानी, धूप सबसे जो है कि लड़ रहा है, यानी कि सब उस पर प्रभाव डाल रहा है, फिर भी आज तक उस पर जंग नहीं लगी है। ये दिल्ली में कुतुब मीनार कॉम्प्लेक्स में ही है, जो कुतुब मीनार से मुश्किल से 2 कदम की दूरी पर स्थित है। अगला प्रश्न है आपका, वाकाटक राजवंश का संस्थापक कौन था? विंध्यशक्ति, प्रवरसेन, भगवान या सर्वसेन? तो 75 का ए ऑप्शन हो जाएगा, विंध्यशक्ति वाकाटक शासन का या राजवंश का संस्थापक था। दक्षिण में बहमनी राजवंश का निम्नलिखित में से कौन संस्थापक था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा हसन गंगू बहमन शाह। और बहमनी साम्राज्य के ही समकक्ष एक विजयनगर, विजयनगर साम्राज्य था, जिसके संस्थापक हरिहर और बुक्का नाम के दो भाई थे, जिन्होंने अपने पिता संगम के नाम पर जो है कि संगम जो है कि राजवंश के नाम से भी उन्हें जाना जाता है।
क्वेश्चन नंबर 77, अमीर खुसरो किसका दरबारी कवि था? इल्तुतमिश, अलाउद्दीन खिलजी, शेरशाह सूरी और हुमायूं। तो 77 का हो जाएगा बी ऑप्शन, अलाउद्दीन खिलजी का अमीर खुसरो दरबारी कवि था और इन्होंने भी अपने गुरु की तरह ही जो है कि अपने मतलब जो गुरु थे उनकी तरह 7 से 8 शासकों का शासन देखा है। क्वेश्चन नंबर 78 है, मुगल कालीन भारत में राज्य की आय का प्रमुख स्रोत क्या था? लूट या राजगत संपत्ति, भू राजस्व या कर। तो सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा क्योंकि ये लोग भू राजस्व से ही सबसे अधिक धन प्राप्त करते थे, यानी राज की आय प्राप्त करते थे। 79 में देखते हैं, राजस्थान में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व सर्वप्रथम किसने किया था? अर्जुन लाल सेठी, केसरी सिंह बारहट, स्वामी गोविंद गिरी या गोपाल सिंह। तो 79 का हो जाएगा सी, स्वामी गोविंद गिरी ने स्वदेशी आंदोलन जो कि 1905 में स्टार्ट हुआ था राजस्थान में, इन्होंने सबसे पहले इसका नेतृत्व किया था। क्वेश्चन नंबर 80 है आपका, 1922 ईस्वी में गांधी जी ने सत्याग्रह आंदोलन वापस ले लिया क्यों? चौरी चौरा अहिंसा के कारण, कांग्रेस सदस्यों की गिरफ्तारी के कारण, अंग्रेजी सरकार द्वारा गांधी जी की मांग मान लेने के कारण, जनता के समर्थन के अभाव के कारण। तो 80 का हो जाएगा पहला ऑप्शन, चौरी चौरा की जो हिंसा हुई थी जिसमें जो है कि पुलिस चौकी को जला दिया गया था और लगभग 21 सिपाही आग के मतलब आग से जल के जो है मर गए थे। इससे गांधी जी बहुत ही आहत हुए क्योंकि गांधी जी का ये मानना था कि कोई भी आंदोलन या सत्याग्रह होगा वो अहिंसात्मक रूप से होगा, उसमें कोई हिंसा नहीं होगी, जो कि गांधी जी के आदर्शों और सिद्धांतों के खिलाफ थी। इसीलिए इन्होंने इस आंदोलन को तुरंत स्थगित कर दिया कि हिंसा नहीं होनी चाहिए थी। क्वेश्चन नंबर 81 की हम बात करेंगे, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? अबुल कलाम आज़ाद, रफ़ी अहमद किदवई, एफ एम ए अंसारी और बदरुद्दीन तैयब जी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा डी ऑप्शन, बदरुद्दीन तैयब जी, और इन्होंने कांग्रेस के तीसरे अधिवेशन को संबोधित किया था। 82 प्रश्न देखें, महात्मा गांधी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? सरोजिनी नायडू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, पंडित जवाहरलाल नेहरू या सुभाष चंद्र बोस ने। तो डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। सुभाष चंद्र बोस ने जब रंगून से अर्थात सिंगापुर से जो है कि जब रेडियो पर ऐलान किया कि हमारी जो आज़ाद हिंद फौज है अब वो आज़ादी की जंग में पहली लड़ाई करने जा रही है, शुरू कर रही है, तो सुभाष चंद्र बोस ने रेडियो पर यह कहा था कि हमें राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के आशीर्वाद की आवश्यकता और वो हमारे ऊपर आशीर्वाद बनाए रखें। तो यहाँ पे जो राष्ट्रपिता जो वर्ड यूज किया सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा, तो वहीं से ये कोटेशन पूछा गया है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 83, वेदों के पुनरुत्थान का श्रेय किसे जाता है? रामकृष्ण परमहंस, रामानुज, स्वामी दयानंद सरस्वती या स्वामी विवेकानंद। तो 83 का हो जाएगा आपका सी ऑप्शन, स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की और उसी के माध्यम से इन्होंने कहा कि वेदों की ओर लौटो, यानी वेद जो है कि हमारे गलत नहीं है, वेदों की महत्ता पर इन्होंने बहुत ही बल दिया और इसीलिए कहा जाता है कि इन्होंने आधुनिक भारत में वेदों पर जो है कि ज़्यादा फोकस किया। क्वेश्चन नंबर 84, महात्मा गांधी द्वारा व्यक्तिगत सत्याग्रह आंदोलन के लिए प्रथम सत्याग्रही चुना गया था पंडित जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, सरोजनी नायडू, विनोबा भावे। तो 84 का हो जाएगा डी, ये प्रथम सत्याग्रही थे, जबकि पंडित जवाहरलाल नेहरू दूसरे सत्याग्रही थे। और यह सत्याग्रही आंदोलन 1940 ईस्वी में चलाया गया था, जिसका मुख्य उद्देश्य था कि गांव-गांव में जाके लोगों को स्वतंत्रता और आंदोलन के बारे में जागरूक करना और वहीं से दिल्ली चलने की तरफ रुख कर देना। क्वेश्चन नंबर 85 है, बोध गया में महाबोधि मंदिर बनाया गया है जहां गौतम बुद्ध पैदा हुए थे, गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था, गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम प्रवचन दिया या गौतम बुद्ध की मृत्यु हुई। तो देखिए गौतम बुद्ध पैदा हुए थे लुम्बिनी में, जो कि नेपाल की तराई में स्थित है। गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश दिया था सारनाथ में, जो कि यूपी बनारस में स्थित है। गौतम बुद्ध की मृत्यु हुई थी कुशीनगर में, जो कि यूपी में ही स्थित है, गोरखपुर के निकट। और गौतम बुद्ध को पहला ज्ञान जो है कि यानी अपना जो ज्ञान प्राप्त हुआ था वो महाबोधि वृक्ष के नीचे ही गया में प्राप्त हुआ था, इसलिए 85 का हो जाएगा बी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 86 को अगर हम देखें, 86 थोड़ा बड़ा प्रश्न है, पढ़ते आइए। लोकतांत्रिक राजतंत्र पढ़ाते समय सामाजिक विज्ञानों की शिक्षिका अपनी कक्षा से बातचीत करने के लिए स्थानीय कॉलेज से राजनीति विज्ञान के विशेषज्ञों को आमंत्रित करती हैं। इससे पहले कि विशेषज्ञ उसकी कक्षा से बातचीत करें, शिक्षिका को निम्नलिखित में से किस तथ्य की साझेदारी उसके साथ करनी चाहिए? टीचरों के साथ। कक्षा के लिए प्रस्तावित पाठ्यपुस्तक बताना चाहिए, इस प्रकरण पर आधारित आकलनों के प्रकार बताने चाहिए, कक्षा में कुछ विद्यार्थी ऐसे हैं जो आरक्षित श्रेणियों समेत हैं, या इस प्रकरण के लिए अनुदेशात्मक उद्देश्य बताना चाहिए। तो 86 का हो जाएगा डी, इस प्रकरण के लिए अनुदेशात्मक उद्देश्य बता देना चाहिए कि हमारा क्या उद्देश्य है, इस मतलब जो बातचीत है या जो विशेषज्ञ को बुलाया गया है क्यों बुलाया गया है, इसके बारे में डिटेल देना। क्वेश्चन नंबर 87 भी बड़ा है, तो आइए हम इसको पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं, फिर ऑप्शन पे हम चर्चा करेंगे। एक कक्षा में कुछ आदिम जनजाति के बच्चे भी शामिल हैं, इसके कारण उस कक्षा में सांस्कृतिक विविधता का माहौल है। शिक्षक द्वारा इसका प्रभावी ढंग से इस्तेमाल करने हेतु निम्नलिखित में से कौन सा तरीका उपयुक्त होगा? तो इसका सही जवाब हो जाएगा 87 का ए ऑप्शन कि आदिम जनजाति के विद्यार्थियों से कहना कि वे अपनी जनजाति के बारे में बताएं और पढ़ाएं जाने वाले प्रकरणों के साथ उसे जोड़ना शुरू करें। क्वेश्चन नंबर 88 देखते हैं। समाज विज्ञान के नियामक या मानदंड संबंधी आयाम निम्नलिखित आयामों में किसे शामिल करते हैं? प्रासंगिकता को, समानता को, उपयोगिता को या अकाट्य को। तो 88 का हो जाएगा ए, प्रासंगिकता को। अर्थात कि आज हम जो इतिहास, नागरिक शास्त्र, भूगोल जो भी पढ़ते हैं, जो घटनाएं घटित हो चुकी हैं, उसकी क्या हमारे समाज में प्रासंगिकता है, इसी को जानने के लिए हम आज इसका अध्ययन करते हैं।
प्रश्न है आपका 89 अब, निम्नलिखित में से कौन सी अन्योन्य यानी पारस्परिक अधिगम की विशेषता है? सीखने का उत्तरदायित्व तो विद्यार्थियों और शिक्षक दोनों के द्वारा साझा होना चाहिए। भूलने के कारणों को संबोधित करते हुए सीखना अग्रसर होता है। शिक्षक सक्रिय रूप में शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हुए परस्पर आदान प्रदान करता है। शिक्षिका विद्यालय में कार्य करते हुए अपनी शिक्षा को पूरा करती है। तो 89 का हो जाएगा सी ऑप्शन कि शिक्षक सक्रिय रूप से शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को आगे बढ़ाते हुए परस्पर आदान प्रदान करता है। और आइए इस सीरीज के इस वीडियो के लास्ट प्रश्न को भी हम देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा संसद के कार्य प्रकरण को पढ़ाने का सर्वोत्कृष्ट तरीका है? व्याख्यान पद्धति दे देना, या कहानी पद्धति, या मुद्दों पर सहमति बनाने के लिए वाद विवाद का आयोजन करना, या परियोजना कार्य करना। तो ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, क्योंकि संसद के कार्यों के लिए आप कोई प्रैक्टिकली जो है कि वहाँ पे कोई संसद का निर्माण करके नहीं कर पाएंगे, इसलिए व्याख्यान यानी लेक्चर मेथड ही यहाँ पे बेस्ट होगा। और ध्यान दीजिए ये क्लास सिक्स टू एट के लिए पेपर है, इसलिए लेक्चर जो है कि क्लास सिक्स टू एट का बच्चा आराम से समझ लेगा। तो ये था आपके लिए एनवायरनमेंट की पहली टेस्ट सीरीज जो है कि इसी के साथ हम आपको जल्दी ही मिलते हैं एनवायरनमेंट की दूसरी सीरीज के लिए। और आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ भी हम लोग टेस्ट सीरीज की पीडीएफ और नए-नए अपडेट्स प्रोवाइड कराते रहेंगे। इसी के साथ विदा लेना चाहेंगे। जय हिंद, जय भारत।